फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल यूनिक रेसिपी लेके आई हूँ। बच्चे बड़े सब इसको पसंद करेंगे खाना और इसको सेकने में एक बूंद भी तेल घी का इस्तेमाल नहीं करना है। सुन रहे हैं ना इसका साउंड कितना करारा है ये। इसकी एक और खासियत है कि इसको एक महीने तक आप रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो अब बर्थडे हो, किटी पार्टी हो या कोई भी सेलिब्रेशन, आप पहले से इसको बना के स्टोर कर सकते हैं। और ये बिल्कुल यूनिक Dessert है, बच्चे बड़े मेहमान सब खा के इसको खुश हो जाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए 3/4 कटोरी मतलब 80 ग्राम Maida ले लेना है। एक कटोरी ले लीजिएगा, सारे मेजरमेंट उसी से ही करने हैं। एक चौथाई कटोरी चावल का भी आटा ले लेना है। अब एक चौथाई कटोरी Custard Powder लिया, चम्मच से नाप के दिखाती हूँ मैं, लगभग 5 चम्मच हुआ है ये। आप इसकी जगह कॉर्न स्टार्च या अरारोट पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें 2 चम्मच एकदम ताज़ी दही डाल देना है और 2 चम्मच तेल भी डाल देना है। तेल डालने के बाद इसमें 50 ग्राम चीनी को पीस करके डाला है, कप से 1/4 कप है ये। अब इसमें पानी या दूध कोई भी चीज़ डाल करके इसको अच्छा सा इसका घोल तैयार कर लेना है, मतलब एकदम अच्छा बैटर बना लेना है। बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। एकदम अच्छे से मिक्स करने के बाद इसका थिकनेस कैसा होना चाहिए वो दिखा रही हूँ मैं आपको। बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए, ना बहुत गाढ़ा ना बहुत पतला। अब इसको ढक करके 15-20 मिनट के लिए रेस्ट करने देना है। अब फटाफट टेस्टी सा एक कस्टर्ड सॉस बना लेते हैं। तो 3 चम्मच Custard Powder लिया मैंने कप में, इसमें गुनगुना 3-4 चम्मच दूध डाल देना है। दूध गुनगुना होना चाहिए, बहुत गर्म नहीं। डाल के अच्छे से इसको घोल लेना है। अच्छे से जब घुल जाए तो इसको साइड में रखते हैं और दूध को उबाल लेते हैं अच्छे से। आधा लीटर दूध लिया है मैंने, इसमें एक चौथाई कटोरी चीनी भी डाल दिया है। चीनी थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। जैसे ही दूध उबलने लगे फ्लेम को एकदम कम कर देना है और कम करके तब इसमें कस्टर्ड का जो घोल तैयार करके रखा है ना उसको डाल देना है और डाल के कंटिन्यू इसको 2-3 मिनट चलाते रहना है, क्योंकि डालने के बाद ये फटाफट गाढ़ा होने लगता है। 3 मिनट हो चुके हैं और अच्छे से ये पक गया है। अब फ्लेम को ऑफ कर देना है। आप देख रहे होंगे ना इसमें बहुत अच्छी शाइनिंग आ गई है। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए थिकनेस। ये ठंडा होने के बाद थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा तो फ्लेम को ऑफ कर देना है। 15 मिनट हो चुके हैं और बैटर ने बहुत अच्छे से रेस्ट कर लिया है। तो इसको अच्छे से 1-2 बार मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसका थिकनेस ऐसा ही होना चाहिए, ना बहुत गाढ़ा ना बहुत पतला।
यहाँ पर डिस्पोजेबल पाइपिंग बैग का यूज़ किया है मैंने। आप इसकी जगह दूध का थैली का भी यूज़ कर सकते हैं। जो पैकेट वाला दूध आता है ना, उसमें से दूध निकाल के उसको अच्छे से धो करके उसको यूज़ कर सकते हैं। अब बैटर को इसके अंदर में डाल देना है जितना आ सके। अब इसके किनारे को थोड़ा सा कट कर लेना है, बहुत मोटा नहीं रखना है, थोड़ा पतला ही रहना चाहिए। अब एक पैन ले लेना है, उसको गर्म कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। जब गर्म हो जाए तब उसमें बैटर को इस तरह से डालते जाना है। पतला इसीलिए रखने के लिए कहा था आपको कि ताकि ये पतला रहेगा तो बहुत करारा बनता है। तो रफली इसको फैलाते जाना है और ऐसे गोल गोल करके मैंने ऐसे डिज़ाइन बना दिया है। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। फ्लेम हमेशा मीडियम ही रखना है, क्योंकि कम होगा तो ये क्रिस्पी नहीं होगा और अगर ज़्यादा हुआ तो जल जाएगा, क्योंकि बहुत ही पतला बना हुआ है। थोड़ी देर में आप नोटिस करेंगे ये सूखने लगा है और एक मिनट के बाद ही इसमें कलर आना शुरू हो जाएगा। जब इस तरह से कलर आने लगे तो फटाफट से इसको मोड़ लेना है, ऐसे किनारे से उठाना है और गोल गोल करते हुए मोड़ लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर लग रहा है ना, कितना बढ़िया बन के तैयार हो गया है और बिना किसी घी तेल के। उसी पैन में फिर से बैटर को ऐसे गोल गोल करते हुए घुमाते हुए डालते जाना है। डिज़ाइन आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। एक टिप्स देना चाहूँगी आपको कि अगर घर में कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप उसकी जगह कॉर्न स्टार्च या अरारोट पाउडर यूज़ कर सकते हैं, सेम उतनी ही क्वांटिटी। और साथ में आधी छोटी चम्मच वनीला एसेंस ज़रूर डाल दीजिएगा, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर में वनीला एसेंस ऑलरेडी होता ही है। एक मिनट में इसमें बहुत अच्छा कलर आ गया है। अब फटाफट से किनारे को उठाना है और मोड़ लेना है। एकदम आसानी से ये मुड़ जाता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, दूसरा वाला भी बन के रेडी हो गया है। ठीक इसी तरह से गरम पैन में सबको बना लेने हैं। और ये लीजिए फ्रेंड्स, सारे बना के रेडी कर लिए मैंने। जितना बैटर लिया था ना, उससे इतने सारे बन गए हैं। बच्चे, बड़े, मेहमान सब देख के ही खुश हो जाएँगे। और सबसे अच्छी बात, आप इसको एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। अब इसका साउंड भी सुन लीजिए। तो देखा ना आप लोगों ने कितना क्रंची है ये। रियली फ्रेंड्स, बहुत अच्छी रेसिपी है। एक बूंद भी घी तेल नहीं लगता इसको सेकने में। इसको मीठे मीठे ठंडे ठंडे कस्टर्ड के साथ सर्व किया है मैंने। बहुत ही अच्छा इसका कॉम्बिनेशन है। आप चॉकलेट सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा। रियली बहुत टेस्टी है, तो आप भी इसको बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। बाय।